कल bitcoin टूटा था सीधे उनपचास हज़ार डॉलर तक और उसके बाद रेगुलर बेस पर यहाँ पर डाउनफॉल था, अचानक से फिर कमबैक मार्केट थोड़ा सा रिकवर हुआ। सभी क्रिप्टो करेंसी को अगर आप देखेंगे तो लगभग आपने देख ही लिया होगा 10-20 परसेंट, तीस परसेंट, चालीस परसेंट तक डाउन हो गई थी बहुत सारी क्रिप्टो करेंसी। सोलाना जैसे कॉइन, bitcoin, ethereum जैसे कॉइन आपको इतने कम दाम में मिल रहे थे कल की स्थिति में कि यार कोई मौका आपको छोड़ना नहीं चाहिए। लेकिन क्या ये अंतिम मौका है, इसके बाद मौका नहीं मिलेगा? आगे बढ़ने से पहले, क्योंकि bitcoin चालीस हज़ार डॉलर की मैंने बात यहाँ पर कही है, Shiba Inu को एक जीरो वापस जोड़ना पड़ेगा अपने पोर्टफोलियो में, ये स्थिति यहाँ पर निर्मित हो रही है। और हर कॉइन कम से कम सत्तर परसेंट कम दाम में आपको मिलने वाला है, मतलब हर क्रिप्टो करेंसी में सत्तर परसेंट तक का डाउनफॉल आपको यहाँ पर नेक्स्ट कुछ दिनों में देखने को मिल जाएगा। आगे बढ़ने से पहले जरा ये खबर देखिए, देखेंगे तो 300 बिलियन यूएस डॉलर क्रिप्टो मार्केट में स्वाहा हो गए हैं आज की कंडीशन में, कल पिछले 24 घंटे में। और स्थिति ऐसे आ गई है कि हर यूज़र, हर इन्वेस्टर दिवालिया होने की कगार पर है। इसमें कुछ कंडीशन आपको यहाँ पर बताई है जिसको मैं यहाँ पर डिस्कस करने वाला हूँ, जिसको आपको बहुत जानना जरूरी है कि क्रिप्टो करेंसी दुनिया से लगभग 300 बिलियन डॉलर की भारी रकम गायब हुई है। इन्वेस्टर परेशान है, दहशत फैल रखी है, पूरी स्थिति यहाँ पर है डमाडोल की चली गई है। वही बड़ी हाइलाइट्स की बात करें तो यहाँ पर बताया गया है कि क्रिप्टो मार्केट का जो लिक्विडेशन है वो लगभग 800 मिलियन डॉलर के पार चले गया है। इतना बड़ा लिक्विडेशन हुआ है मार्केट में और इतनी तेज़ी से मार्केट डंप हुआ कि इतना कम समय में इतना लिक्विडेशन। वही अगर एक और ट्रिगर की बात करें तो बैंक ऑफ जापान की जो ब्याज दरें है उसमें भी ग्रोथ हुई है, जो कारण बनेगा, बन रहा है मार्केट के इतने डाउन या बॉटम जाने का। और फेड की तो आपको पता है कि फेड की दुविधा से बाज़ार में पहले ही घबराहट है, क्योंकि फेड रिजर्व का ब्याज दरों का क्या होगा कोई निर्णय नहीं है, सितंबर में निर्णय आना है। तो ये सब चीज़ें, ये सब चीज़ें कहीं ना कहीं इस बात को लेकर इंगित करती है कि मार्केट में एक बड़े भूचाल की जो तैयारी है यहाँ पर हो रही है। और यही कारण है कि आने वाले समय में आप देखोगे कि क्रिप्टो मार्केट में वो चीज़ें होगी जो अनएक्सपेक्टेड है, जो अभी तक शायद नहीं हुई है। और आप लोगों के लिए एक बिग अपॉर्चुनिटी यहाँ पर ये है कि bitcoin जो है वो इतना नीचे जाएगा, इतना नीचे जाएगा जहाँ पर आपके बल्ले बल्ले होना है, और वहाँ से आप लोगों के लिए एक बड़ी अवसर के रूप में आएगी चीज़ें। क्योंकि अगर आप देखेंगे bitcoin अगर चालीस हज़ार डॉलर चले भी जाए तो कोई बड़ी भारी बात नहीं रहेगी ऑलरेडी, क्योंकि पाँच छः महीने से बढ़ रहा था मार्केट और अब डाउन बॉटम इस पे आने का है, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक मार्केट बढ़ा था, अब जाके डाउन निकलने का ये हो सकता है। उधर हम बात करें तो bitcoin की वजह से अल्ट कॉइन में भारी गिरावट देखने को मिलेगी और ये सभी अल्ट कॉइन कम से कम साठ सत्तर परसेंट या पचास परसेंट से तो नीचे डाउन जाएंगे ही जाएंगे।
जहां पर एक बड़े अवसर रहेंगे आपकी पसंदीदा अल्ट कॉइन में इन्वेस्ट करने का मौका। और आप सोचिए कि अगर सत्तर परसेंट मार्केट डाउन में जाके अगर आप बाई करते हैं और ये रिकवर करता है, केवल जो डाउन हुआ मार्केट उसी को रिकवर कर लेता है, तो सत्तर परसेंट का प्रॉफिट यहाँ पर सीधा सीधा निकलता है। उसके बाद और ज़्यादा जितना बढ़ेगा मार्केट उतना ही प्रॉफिट यहाँ पर हमारा बनना है। क्योंकि अगर मैं आपको बताऊँ ना तो क्रिप्टो मार्केट की जो लिक्विडेशन है इसने चौंका दिया है लोगों को। इतनी भारी मात्रा में अभी तक लिक्विडेशन देखने को नहीं मिला था। इन सब बातों का जो एक निचोड़ निकले ना, इन सब बातों के ऊपर एक बड़ी बात भारी है, वो है ईरान इजराइल का वॉर, क्योंकि इनके बीच कभी भी शुरू हो सकती है जंग। और सबसे कमाल की बात यह है कि दूसरी कंट्रीज़ इन्वॉल्व है, क्योंकि इसराइल के साथ अमेरिका और पश्चिमी देश खड़े हैं, उधर अगर ईरान की बात करो तो रशिया उसके साथ खड़ा है। तो कहीं ना कहीं दुनिया दो धड़ों में बढ़ गई है, और दो धड़ों में बटना मतलब एक तरीके से वापस उन्नीस सौ इकतालीस बयालीस का समय लाना या उन्नीस सौ बीस का समय लाना। आपको पता है क्या हुआ था उस टाइम। तो ये चीज़ें बताती है कि यार किस टाइप से पूरे ग्लोबल वाइज एक तरीके से एक उसमें झुकने के लिए जा रहा है एक बड़ी भयानक स्थिति में। और इसीलिए इन्वेस्टर सेफ चीज़ों की तरफ ज़्यादा जाते हैं, क्योंकि उनको पता रहता है कि ऐसी चीज़ें ज़्यादा तेज़ी से डाउन होती हैं, और इसीलिए मार्केट में हाहाकार मचा हुआ है। अलग अलग कंट्री कंट्रीज़ के जो शेयर मार्केट है, स्टॉक मार्केट है, वो भी तो गिर रहे हैं, उसके पीछे भी यही रीज़न है। बैंक ऑफ जापान की ब्याज दरों में उधर ग्रोथ हो गई है, तो ये अगर हम बात करें तो पिछले हफ्ते बेंचमार्क ब्याज दरों में बढ़ोतरी की और मौद्रिक सख्ती की वजह से येन में उछाल भी आया था, और जापान के निक्केई स्टॉक इंडेक्स में भी गिरावट आई थी जो कि छः परसेंट तक गिर गया था और तीन सत्रों में लगभग पंद्रह से बीस परसेंट तक नीचे गया था। उधर अमेरिका में इसकी हलचल मची और जहां पर पिछले हफ्ते जो नैस्डैक है वो भी पाँच परसेंट तक डाउन हुआ था। तो ये चीज़ें हैं। रविवार को खुद नैस्डैक नैस्डैक की बात करें तो टू पॉइंट फाइव परसेंट डिक्रीज हुआ था। और आप लोगों को पता है, अगर फेड की ब्याज दरों के बारे में आपको जानकारी होगी तो इसने पहले भी आपको मार्केट को क्रेश करवाया था ब्याज दरों के निर्णय ने, जब उस टाइम आने की थी, फिर वो डिले हो गया, टल गया। तो ये सब चीज़ें हैं जो घबराहट दे रही है इन्वेस्टरों को, और यही कारण है कि मार्केट में लोग घबराए हुए हैं और इस टाइप की इन्वेस्टमेंट करने से बच रहे हैं, सेफ वॉलेट के साथ वो जाना चाह रहे हैं। और अमेरिका में जिस टाइप से मंदी की घटनाएं कल मैंने वीडियो में बताई थी कि नौकरी नहीं है, आर्थिक संकट आ रहा है, अर्थशास्त्री कह रहे हैं कि केंद्रीय बैंकों ने सालों तक आग से खेला है, अब दुनिया जलने वाली है <clears throat> क्योंकि वहाँ पर ब्याज दरों को कृत्रिम रूप से कम रखा गया था लोगों को दिखाने के लिए, और अब वो वैश्विक तौर पर बुलबुला फटेगा। तो इन सभी चीज़ों की वजह से आप ये मान के चलिए स्टॉक मार्केट तो गिरेंगे ही गिरेंगे, उसके साथ साथ क्रिप्टो मार्केट के ऊपर अनएक्सपेक्टेड मार पड़ेगी और इसका नतीजा है कि जो मैंने रेशो बताया है थंबनेल में, उससे भी नीचे मार्केट चले जाए तो कोई बड़ी भारी बात नहीं रहेगी। मतलब bitcoin चालीस हज़ार, फोर्टी थाउजेंड डॉलर तक आ सकता है। Shiba Inu एक जीरो वापस ले आएगा। हर कोई सत्तर अस्सी परसेंट तक डाउन होंगे। इधर देखो तो सोलाना आपको बहुत कम दाम पे सौ डॉलर तक भी मिल जाएगा एक टाइम, तो अतिशयोक्ति नहीं रहेगी। एक बड़ी अपॉर्चुनिटी आप लोगों के हाथ में आ रही है। मौका रखिए, पैसा रखिए, तैयारी रखिए। ये चीज़ें होगी, ये अनएक्सपेक्टेड होगी और ये चीज़ें फिर सुधरेगी। जैसे ही सुधरेगी वापस मार्केट रिकवर होगा, मार्केट फिर से ऊपर की तरफ बूस्ट की तरफ जाएगा और मार्केट फिर से नई कीर्तिमान, नया जो टारगेट है वो हिट करेगा। और इन सब के कारण मार्केट फिर से जो 80-70% डाउन हुआ ये रिकवर करके मार्केट फिर से जाएगा, क्योंकि मार्केट हमेशा नीचे नहीं रहता है। इससे बड़े-बड़े क्राइसिस आए हैं मार्केट के ऊपर और मार्केट ने हर बार कमबैक किया है। तो इसलिए ये है कि ये रीज़न तो है, ग्लोबल वाइज है, लेकिन इसका इम्पैक्ट मार्केट के ऊपर छः महीने पड़ जाएगा, तीन महीने पड़ जाएगा, रिकवर तो करेगा। और उस कारण से हर, हर बार btc ने अपना ऑल टाइम हाई बनाया है। तो ये सब चीज़ें कहीं ना कहीं मार्केट को एक बड़े बूस्ट के साथ आगे की तरफ ले जाएगी और आप लोगों को एक अवसर देगी, जिस कारण से आप इस वैश्विक माहौल में जो गिरावट आई है, क्राइसिस आया है, इस क्राइसिस का भरपूर फ़ायदा उठा पाएंगे। क्योंकि टेक मार्केट में गिरावट, अस्थिरता, सोमवार को यूएन स्टॉक इंडेक्स फ्यूचर में भी काफ़ी गिरावट आना, ईरान इसराइल के बीच गतिरोध और भी क्रिप्टो मार्केट के निश्चित जोखिम विरोधी चालें, वो सब चीज़ें इम्पेक्ट डालेंगे मार्केट पे। तैयारी करके रख लो, एक बड़ा मौका है, जो मौका आ रहा है आप लोगों के हाथ में, उसके लिए पैसे की तैयारी रखो, मौके की तैयारी रखो। ऐसे कई मौके आएंगे जहां पर btc और ज़्यादा डाउन होते हुए आपको दिखेगा। इन्हीं आशाओं के साथ I hope आप समझे होंगे। मिलते हैं नई वीडियो में। नमस्कार।